दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। चुनाव उत्तर प्रदेश में हो, चुनाव बिहार में हो, चुनाव तमिलनाडु में हो, चुनाव राजस्थान में हो, यानी कि देश के किसी भी हिस्से में चुनाव हो, चुनाव लोकसभा का हो या राज्यसभा का हो या विधानसभा का चुनाव हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हर चुनाव में कहते रहे हैं विपक्ष के लोगों को घोर परिवारवादी। प्रधानमंत्री से लेकर के और भारतीय जनता पार्टी का आला कमान विपक्ष के नेताओं, चाहे उसके अंदर सोनिया गांधी और राहुल गांधी हों, चाहे उसके अंदर लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी तेज प्रकाश हों, चाहे मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव, शिवपाल यादव, रामगोपाल यादव, यादव फैमिली हो, चाहे haryana का भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा यानी कि बापू बेटे के नाम से आजकल फेमस हैं, किसी भी तरह में आप चले जाएं, किसी भी राज्य में हो, भारतीय जनता पार्टी के नेता कहा करते थे घोर परिवारवादी। अब हरियाणा विधानसभा का चुनाव नज़दीक है, बहुत जल्दी कभी भी हरियाणा vidhan sabha chunav की दस्तक हो जाएगी, चुनाव के कार्यक्रम का ऐलान हो जाएगा। और इस चुनाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी के जो छत्रप हैं, जिनको मठाधीश कहा जा सकता है, जिनको छत्रप कहा जा सकता है, जिनको अपने इलाके का वजूददार नेता कहा जा सकता है, वो लोग इस चुनाव के अंदर उम्मीद बांधे बैठे हैं कि वो अपने परिवारजनों को टिकट दिलवाने में कामयाब हो जाएंगे। बात चाहे 2014 के चुनाव की बात हो, चाहे 2019 के चुनाव की बात हो, हर चुनाव में आपने देखा होगा कि कई ऐसे छत्रप, कई ऐसे मठाधीशों के नाम सामने रहे जो अपने परिवार के लोगों के टिकट की पैरवी किया करते थे। लेकिन 2014 में भी भारतीय जनता पार्टी और 2019 में भी भारतीय जनता पार्टी चढ़दी कला में थी। चढ़दी कला में यानी कि ये कह सकते हैं कि पार्टी का ऑरा था, पार्टी का बहुत बड़ा एक तरह से वर्चस्व बना हुआ था और परिणाम भी थे। 2014 के अंदर तो BJP अपने बलबूते, अपने दम पर haryana में पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में आई, तो 2019 में सबसे बड़ी पार्टी बनी 40 सीटों के साथ। सरकार दोनों बार बन गई, पहली बार अपने दम पर और दूसरे बार बैसाखियों पर चलने वाली यानी कि निर्दलीय और जेजेपी के सहारे सरकार बनी, सरकार चली। मैं आपको बता रहा हूं कि 2014 का चुनाव था, चाहे 2019 का चुनाव था, सिलसिलेवार नाम आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से नेता अपने परिवारजनों के लिए टिकट मांगते थे और अब 2024 में क्या है और क्या हो सकता है। तो मैं आपको बताता चलूं कि 2014 में जब नरेंद्र मोदी की नाम पर, नरेंद्र मोदी के काम पर जब भारतीय जनता पार्टी का जो विजय रथ चला था लोकसभा चुनाव से, फिर वो पूरे देश के अंदर कांग्रेस मुक्त भारत का जो सपना था वो उसको पूरा करता चला गया और उसमें haryana भी उसी जद में था।
2014 के चुनाव में haryana के अंदर भारतीय जनता पार्टी के सात सांसद बने थे, सेवन एमपीज। कृष्णपाल गुर्जर सांसद बने थे, उसके अंदर राव इंद्रजीत सिंह सांसद बने थे, उसमें चौधरी धर्मवीर सांसद बने थे, बाकी और भी थे। ये सांसद, तीनों सांसद इस समय भी सांसद हैं, यानी कि भारतीय जनता पार्टी में तीनों की हैट्रिक। 2014 के चुनाव में कृष्णपाल गुर्जर अपने बेटे देवेंद्र चौधरी के लिए टिकट चाहते थे 2014 के चुनाव में तिगांव विधानसभा क्षेत्र से। 2019 में भी चाहते थे, ना 14 में मिली ना 19 में मिली। राव इंद्रजीत सिंह अपनी बेटी आरती राव के लिए, जो उनकी शूटर बेटी है, निशानेबाज बेटी है, उसके लिए टिकट चाहते थे रेवाड़ी से। ना टिकट 2014 में मिला ना 2019 में मिला। चौधरी धर्मवीर टिकट चाहते थे 2019 में अपने लिए या अपने बेटे के लिए विधानसभा का, मोहित के लिए, बात बनी नहीं। और अब जब 2024 की तैयारी है, इस 2024 के चुनाव में आप देखें तो तमाम छत्रप, राव इंद्रजीत सिंह के बोल तो आप सुन ही सकते हैं, आरती राव की बात तो आप सुन सकते हैं। हालांकि कृष्णपाल गुर्जर कैडर से बंधे हुए नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी का जो कैडर है उसको मानने वाले नेता हैं, इसलिए कृष्णपाल गुर्जर की बात तो सामने नहीं आती। लेकिन ये जरूर है कि भारतीय जनता पार्टी के जो वर्तमान के सांसद हैं पांच, इन पांच सांसदों में से चार सांसद अपने परिवारजनों के टिकट के लिए अब की बार पूरी पैरवी में लगे हैं। और चारों सांसदों को उम्मीद भी है कि जैसी हवा है, जैसी फिजा है, जैसा माहौल है, जैसा सब कुछ चल रहा है, दस साल की एंटी इनकम्बेंसी है, इनकी बात बन जाएगी। और इसलिए बड़ा सवाल ये, और इस सवाल के साथ आपके साथ में मैं हूं कि क्या इस चुनाव के अंदर, यानी कि येन केन प्रकरण किसी भी प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की सत्ता में हैट्रिक लगे, तीसरी बार BJP की सरकार बने, क्या इसके लिए भारतीय जनता पार्टी का आला कमान अपने उन सिद्धांतों, उन मूल्यों के साथ समझौता करेगा जिसके नाम पर वो हर चुनाव मैदान में होता है? जिस बात पर, यानी कि परिवारवाद के खिलाफ जो भारतीय जनता पार्टी के आला नेता, सभी नेता मैदान में होते हैं, क्या अब की बार पार्टी के मठाधीश पार्टी आला कमान को घुटनों पर लाकर दे देंगे क्या? आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि इस चुनाव के अंदर, यानी कि 2024 के चुनाव में, मैं आपको नाम बताता चलूं तो जो मैंने आपसे कहा कि भारतीय जनता पार्टी के पांच जो सांसद हैं आजकल के, उन पांच में से चार सांसद अपने स्वजनों के लिए, अपने परिजनों के लिए विधानसभा का टिकट चाहते हैं और उसके लिए पूरी पैरवी चल रही है। कृष्णपाल गुर्जर अपने बेटे के लिए टिकट चाहते हैं, देवेंद्र चौधरी के लिए। राव इंद्रजीत सिंह अपनी बेटी के लिए टिकट चाहते हैं, आरती राव के लिए। चौधरी धर्मवीर अपने बेटे के लिए टिकट चाहते हैं, मोहित के लिए। और उसके बाद में अगर देखें तो फिर नवीन जिंदल हिसार का टिकट चाहते हैं अपनी माताजी के लिए, सावित्री जिंदल के लिए, या परिवार का कोई और हो जाए, सावित्री जिंदल का नाम तो पहले नंबर पर है।
अगर मैं ये कहूँ तो जो सांसद जिनको टिकट मिलने से वंचित रह गए रमेश कौशिक, वो टिकट चाहते हैं अपने बेटे के लिए, रविश के लिए। अरविंद शर्मा चुनाव लोकसभा का हार गए, संभवतः वो भी टिकट विधानसभा की ट्राई में है। और अब इन नेताओं के आगे बाधा क्या क्या हो सकती हैं? क्या भारतीय जनता पार्टी का आला कमान परिवारवाद की जो दुहाई देता रहा है वो अब सब कुछ भूल करके इस मूल्यों सिद्धांतों से समझौता कर सकता है? ये बहुत सारे सवाल हैं और क्या क्या बाधाएं हैं उन पर आपसे चर्चा करने में हूं। राव इंद्रजीत सिंह अपनी बेटी के लिए टिकट चाहते हैं, आरती राव के लिए। पिछले विधानसभा चुनाव 2014 और 2019 में उनकी नज़र रेवाड़ी पर हुआ करती थी। इस बार राव साहब की नज़र बादशाहपुर पर भी है। नंबर एक पर उनकी नज़र बादशाहपुर पर है और बादशाहपुर के लिए पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल के जो बहुत नज़दीकी हैं, उनके जो सहायक रहे, उनके सखा रहे जवाहर यादव टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। इधर राव नरवीर सिंह की दावेदारी है, उधर मनीष यादव दावेदारी कर रहे हैं। और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल के लिए जवाहर यादव तो जैसे जरूरी होंगे, उनके लिए होगा कि किसी प्रकार से जवाहर यादव की दाल गल जाए। इधर राव नरवीर सिंह किसी भी कीमत पे पीछा छोड़ने को तैयार नहीं है। राव नरवीर सिंह की सोच है कि पिछली बार टिकट कटवा दिया, अब की बार नहीं। राव नरवीर सिंह का तो ये भी लगता तय है कि अगर उनको भारतीय जनता पार्टी ने टिकट नहीं दिया, जिसकी संभावना चल रही है, तो फिर वो अपना कोई और जुगाड़ देख करके कहीं और से भी चुनाव लड़ सकते हैं, जिस प्रकार से आजकल उनका माहौल चल रहा है। और यही बाधा है बड़ी राव इंद्रजीत सिंह के लिए। सबसे बड़ी बाधा तो है यहाँ पर जवाहर यादव, क्योंकि जवाहर यादव एक तरफ होंगे और दूसरी तरफ होंगे राव इंद्रजीत सिंह अपनी बेटी के लिए। जवाहर यादव के लिए पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल होंगे। दोनों नेता आपस में भिड़ सकते हैं। भिड़ंत पहली बार नहीं होगी, पहले भी हुई है, पहले भी होती रही है, कभी रेवाड़ी को लेकर, कभी पटौदी को लेकर। आपको ध्यान हो तो पिछली बार पटौदी के अंदर पूर्व मुख्यमंत्री भजनलाल ने राव साहब की जो सिफारिश थी वो चलने नहीं दी, सत्यप्रकाश को जरावता को लेकर के आ गए और उनको विधायक बनवा लिया, अपना सिक्का जमवा लिया वहां पर। अब अगर आगे चलते हैं तो फिर राव इंद्रजीत सिंह अपनी बेटी के लिए अटेली भी सोचते हैं, कोसली भी सोचते हैं, लेकिन यहाँ दोनों जगह इस समय भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं आजकल भी। कैसे बात बनेगी इस पर निगाह रहेगी। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि क्या राव इंद्रजीत सिंह के लिए उनकी बेटी को टिकट देने के लिए किसी नेता की बलि होगी? क्या भाजपा आला कमान घुटनों पर होगा और या फिर अब की बार भी इग्नोर मार सकते हैं? राव इंद्रजीत सिंह भी कह चुके हैं, आरती राव लगातार कह रही हैं कि अब की बार चुनाव लड़ना तय है, टिकट नहीं मिला तो चुनाव मैदान में होंगी। पहली चुनौती ये आ गई। दूसरा मैं आपसे नाम लूं तो फिर दूसरा नाम चौधरी धर्मवीर का ले लेते हैं। चौधरी धर्मवीर इस चुनाव के अंदर अपने बेटे के लिए टिकट चाहते हैं तोशाम से।
भारतीय जनता पार्टी का आला कमान पार्टी में लेकर के आ गया है किरण चौधरी को। किरण चौधरी अपनी पूर्व सांसद बेटी के साथ आई हैं, पूर्व सांसद बेटी को भी लाई हैं। कांग्रेस से आने का बात सिर्फ एक रही, क्योंकि तोशाम तो कांग्रेस में भी पक्का था। कारण केवल एक रहा कि उनकी बेटी का टिकट काट दिया था, श्रुति चौधरी का टिकट काट दिया था कांग्रेस आला कमान ने। अब अगर वो भारतीय जनता पार्टी में आ गई हैं तो उनको राज्यसभा पर भी नज़र है और तोशाम पर भी नज़र है। राज्यसभा सीट के लिए भारतीय जनता पार्टी क्या करेगी, क्योंकि किरण चौधरी के लिए ये तो होगा नहीं कि ये ना इधर के रहे ना उधर के, हम कुछ तो करना पड़ेगा। अगर राज्यसभा की सीट भी छिन गई, ना मिल पाई, तो फिर तोशाम तो उनको देना पड़ेगा। इधर चौधरी धर्मवीर की दाल कैसे गलेगी फिर? अब बलि वहां पर किरण चौधरी की दी जाएगी और या फिर राव चौधरी धर्मवीर को मनाया समझाया बुझाया जाएगा। अगर ऐसा नहीं होगा, धर्मवीर जी भी अड़ जाएंगे, तो फिर उनके बेटे के लिए टिकट कौन सी होगी? यहाँ पर भी परिवारवाद के सामने भाजपा को एक समझौता करना पड़ेगा। परिवारवाद की बात तो किरण श्रुति के मामले में भी आ जाएगी कि अगर एक को राज्यसभा दे दिया और दूसरे के लिए विधानसभा टिकट की बात चली तो भी। अब तीसरी बात मैं करूं तो कृष्णपाल गुर्जर 2014 में अपने बेटे देवेंद्र चौधरी के लिए तिगांव विधानसभा का टिकट चाहते थे, पार्टी ने टिकट दे दिया राजेश नागर को। राजेश नागर चुनाव हार गए, ललित नागर चुनाव जीत गए। नजला गिरा थोड़ा सा कृष्णपाल गुर्जर जी पर, पर बात अंतोगत्वा बनी रही और फिर 2019 का चुनाव आ गया। 2019 के चुनाव में भी कृष्णपाल गुर्जर अपने बेटे देवेंद्र चौधरी के लिए टिकट चाहते थे तिगांव का, और पार्टी ने फिर से टिकट दे दिया राजेश नागर को। अब की बार राजेश नागर चुनाव भी जीत गए। राजेश नागर की फेवर की जो दो चीज़ें हैं वो ये है कि वो कह देंगे कि मैंने तो पार्टी की बड़ी मदद की, कृष्णपाल गुर्जर को रिकॉर्ड मतों से अब की बार भी जिता कर भेजा अपने विधानसभा क्षेत्र से। हालांकि वो विधानसभा क्षेत्र कृष्णपाल गुर्जर का भी है, लेकिन राजेश नागर की भी उसके अंदर आहुति तो मानी जाएगी। इसलिए क्या देवेंद्र चौधरी की बात बन सकती है तिगांव में? पार्टी के जो आंतरिक सूत्र हैं वो बताते हैं कि राजेश नागर का टिकट कटना संभव नहीं है। इसलिए पिछले दिनों चर्चा चली, मैंने आपके साथ भी शेयर की कि क्या दूसरी विधानसभा सीट फरीदाबाद एनआईटी हो सकती है, एनआईटी 86, एनआईटी 86। अब वहां के लिए बात अगर आ जाती है तो लोकसभा चुनाव के दौरान पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल आए थे यहाँ के पूर्व विधायक नगेंद्र भड़ाना के घर। नगेंद्र भड़ाना के साथ क्या डील हुई होगी, क्या बात हुई होगी, क्या मांडवाली हुई होगी, कुछ तो हुआ जरूर था।
ऐसे में नगेंद्र भड़ाना की टिकट काट करके देवेंद्र चौधरी को देना, ये भी सवालिया निशान में आएगा कि वहां क्या हो सकता है। वैसे राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं कि देवेंद्र चौधरी के लिए बड़खल विधानसभा सीट पर भी नज़र है, फरीदाबाद सिटी वाली सीट पर भी नज़र है, यानी कि फरीदाबाद 89। अब फरीदाबाद 89 की जो सीट है वो मानी जाती है कि पंजाबी और वैश्य समाज के लिए है, और भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ पर 2009 में पंजाबी समाज को टिकट दिया था। उस समय प्रवेश मेहता हुआ करते थे, बाद में वो BJP छोड़कर चले गए। और इधर 2014 और 19 में विपुल गोयल और फिर देवेंद्र गुप्ता, इनको टिकट मिला, नरेंद्र गुप्ता को टिकट मिला। 2014 में विपुल गोयल जीत गए, 2019 में नरेंद्र गुप्ता जीत गए। कृष्णपाल गुर्जर जी का मैं एक बयान भी देख रहा था, कुछ हमारे अखबारों में भी छपा था कि कृष्णपाल गुर्जर ने दो वैश्य समुदायों की टिकट की बात कर दी है, तो फिर वहाँ दिक्कत। बड़खल की बात आती है तो सीमा दीदी का क्या होगा, सीमा त्रिखा यहाँ पर पहले से ही हैं और चर्चाएं ऐसी हैं कि बहुत सारे लोगों ने आवेदन किया है। कृष्णपाल गुर्जर जी के नवरत्नों में से एक व्यक्ति हैं, उनके भी एक मैं कल बड़े बड़े इश्तेहार देख रहा था अखबारों में छपे हुए, मेडिकल फार्मेसी वाले नेताजी वो भी बड़खल मांग रहे हैं आजकल। तो कृष्णपाल गुर्जर के बेटे के लिए भी यही बात आ जाती है कि अगर परिवारवाद पर BJP समझौता भी करती है तो फिर उनके लिए सीट कौन सी, कौन सी सीट चुनी जाए। अगला नाम मैं आपसे कहूं तो नवीन जिंदल। नवीन जिंदल पैरवी कर रहे हैं कि उनकी माताजी को टिकट मिल जाए हिसार से। आजकल तलवारें खिंची हुई हैं कमल गुप्ता और जिंदल परिवार के अंदर, वहां के छोटे छोटे मसलों में दोनों परिवार आमने सामने हो रहे हैं। कमल गुप्ता से चुनाव भी हारी सावित्री जिंदल 2014 में। अब सावित्री जिंदल के लिए नवीन जिंदल टिकट चाह रहे हैं, वहां कैसे बात बनेगी, क्या टिकट मिल सकता है? यहां पर परिवारवाद क्या BJP के आड़े नहीं आएगा? अगर मैं देखूं, आपसे मैंने नाम कहा पूर्व सांसद रमेश कौशिक का। रमेश कौशिक सोनीपत से सांसद रहे दो बार, 2014 और 2019। अब की बार क्या मसला था हम कह नहीं सकते, लेकिन एक सीडी के नाम पर उनका टिकट पर कैंची चल गई, उनका टिकट कट गया। रमेश कौशिक को टिकट नहीं मिला। रमेश कौशिक भी लोकसभा चुनाव में भी अपने बेटे को एडजस्ट करना चाहते थे पहले भी। उनके बेटे रवीश कौशिक सीजेएम थे, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी, शाहबाद के अंदर उनकी पोस्टिंग थी अंतिम, और उन्होंने वहां से रिजाइन दे दिया था। और रिजाइन देने के बाद में उनको बनाया गया deputy attorney general, deputy advocate general. और इसके बाद में अब रविश के लिए टिकट चाहते हैं और सीट है वो राई, राई सीट चाहते होंगे। और राई से पंडित जी हैं मोहनलाल बड़ौली जी, जो आजकल प्रदेश अध्यक्ष भी हैं, विधायक भी वही थे। अब अगर प्रदेश अध्यक्ष साहब को चुनाव नहीं लड़वाया जाए तो हो सकता है रविश की बात बने, लेकिन अगर रविश के लिए वो दावेदारी करेंगे तो फिर सामने अगर पंडित मोहनलाल बड़ौली होंगे तो कैसे बात बने। चलो यहाँ तो परिवारवाद की बात नहीं आ सकती क्योंकि पिता का टिकट कट गया तो बेटे को मिले।
बात अगर अगली आए तो फिर रोहतक के जो सांसद का चुनाव हारे डॉक्टर अरविंद शर्मा, अरविंद शर्मा को हमेशा सत्ता की मुख्य धारा में रहने की चाह रहती है। आपको मैं ध्यान दिलाता चलूं कि 2014 में जब वो सांसद का चुनाव हारे थे तो उसके तुरंत बाद उन्होंने बहुजन समाज पार्टी ज्वाइन कर ली थी। बहुजन समाज पार्टी से वो बतौर मुख्यमंत्री के दावेदार हुए और दो विधानसभा सीटों से चुनाव लड़ा। हालांकि दोनों सीटें हार गए, एक सीट पर तो जमानत भी नहीं बचा पाए, लेकिन पंडित जी के मन में तो रहा। और अब 2019 में वो सांसद बन गए रोहतक से भारतीय जनता पार्टी के। 2024 में अब वो चुनाव हार गए हैं, तो राजनीति की मुख्य धारा से बाहर उनका मन कैसे लगेगा? वो अपने लिए कौन सी सीट ढूंढ रहे होंगे? क्या वो सोनीपत में कोई सीट ढूंढेंगे, रोहतक में अपनी ट्राई करेंगे? अगर अगली बात करूं तो फिर बंतो कटारिया अंबाला से चुनाव हारी हैं, रतनलाल कटारिया जी की धर्मपत्नी, लोकसभा का टिकट मिला, अब विधानसभा में उनका दाव चलेगा क्या? विधानसभा में भी टिकट उनकी इच्छा रहेगी उनको मिल जाए कहीं से। और भारतीय जनता पार्टी में बात भी चल रही है कि जो नेता चुनाव हारे हैं विधान लोकसभा का, उनको क्या कहीं दाव खेला जाए, चाहे वो अशोक तंवर है और चाहे वो रंजीत सिंह चौटाला हैं। अब सबसे बड़ा सवाल वही आ जाता है जो मैंने आपसे कहा कि चार चुने हुए सांसद अपने स्वजनों, अपने परिवारजनों के लिए टिकट चाह रहे हैं, तो क्या भारतीय जनता पार्टी का आला कमान अपने सिद्धांतों और मूल्यों से समझौता करेगा? क्या बड़ी बात है कि क्या उन परिवारजनों को टिकट मिलेगी? चारों सांसदों के परिवारजनों को मिल सकती है या किसी एक आध की दाल गलेगी? ये कई सारे सवाल हैं और ये सवाल मैं आप पर छोड़ कर जा रहा हूं। कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं कि क्या चार जो सांसद भाजपा के मैंने आपको नाम बताए, राव इंद्रजीत सिंह, कृष्णपाल गुर्जर, चौधरी धर्मवीर सिंह और नवीन जिंदल, इनके परिवारजनों को क्या BJP का टिकट मिलेगा? अगर मिलेगा तो क्या सभी को मिल सकता है और या फिर किसी एक आध से पूर्ति हो सकती है, यानी कि किसी एक आध नेता को, राव इंद्रजीत सिंह को जैसे मना लिया जाए, उनको टिकट मिले। आपको क्या लगता है कि जो परिवारवाद की बात चलती रही है, क्या वो मूल्यों और सिद्धांतों से समझौता होगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।